Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar Daroga एसआई के लिए सेट नंबर फिफ्टीन। उम्मीद है कि इससे पहले कि आपने बाकी के सभी सेट को सॉल्व कर लिया होगा, जिसमें आपको डेली बेसिस पे फिफ्टी एम सी क्यू दिए जाते हैं। अगर आपने सारे वीडियो को नहीं देखा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ज़रूर चेकआउट कर लीजिए और सभी वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। जितने भी सारे प्रश्न हैं आप उनको याद रखने की कोशिश करिए। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं।
देखिए, सबसे पहला प्रश्न ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। अच्छे तरीके से ऑप्शंस को ध्यान से देखिए और गेस करिए कि क्या होना चाहिए सही आंसर। तो कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो हेक्टर मुनरो की बात करें तो बक्सर का जो युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में, उसके नेतृत्व अंग्रेजी जो सेना का नेतृत्व करता थे वो हेक्टर मुनरो थे, तो बिल्कुल सही है। लॉर्ड हेस्टिंग्स यानी कि आंग्ल जो नेपाल युद्ध था, जिसको अंग्रेजों और गोरखा के बीच युद्ध हुआ था, लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में हुआ था। लॉर्ड हेस्टिंग्स का समय जो था अठारह सौ तेरह से अठारह सौ तेईस तक था और इसी बीच सुगौली की संधि के तहत ये आपका आंग्ल नेपाल युद्ध समाप्त हुआ था, तो ये भी सही है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करें जिसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी सत्रह सौ निन्यानवे में, जो कि चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध लॉर्ड वेलेजली के समय में हुआ था, तो ये भी बिल्कुल सही है। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध की बात करें तो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था आपका अठारह सौ तीन से लेकर के अठारह सौ पाँच, अठारह सौ तीन से पाँच तक। और इसके संदर्भ में देखें तो यहाँ पे लॉर्ड करने वाली से ये गलत होगा, यहाँ पर भी आपका लॉर्ड वेलेजली ही आएगा, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा जो कि सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, राइट। सेकेंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से आ, किस नदी में नथपा झाकरी परियोजना स्थित है? सेकेंड क्वेश्चन ये है कि किस नदी में नथपा झाकरी परियोजना स्थित है? तो नथपा झाकरी परियोजना का संबंध हो जाता है हिमाचल प्रदेश के साथ और ये सही आंसर होगा आपका सतलुज नदी, ठीक है, सतलुज नदी option A. Question number third देखिए और अच्छे तरीके से पढ़िएगा। स्थलीय समीर कब चलती है? स्थलीय समीर कब चलती है? ध्यान दीजिएगा, स्थलीय समीर जो है वो रात के दौरान चलता है। स्थलीय समीर रात के दौरान, जबकि समुद्री जो समीर होता है वो दिन के दौरान चलता है। ये दोनों क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। और देखिए स्थलीय समीर क्या होता है और समुद्री समीर, मैंने दोनों के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, तो आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए कि यह एक अपतटीय वायु प्रणाली है जो सूर्यास्त के बाद भूमि से पानी की ओर बहती है। भूमि से पानी की ओर यह बहती है और यह रात के दौरान होता है, यानी स्थलीय जो समीर होता है वो रात के दौरान होता है, जबकि समुद्री समीर दिन के दौरान होता है। आप इसको अच्छे से एक बार वीडियो को रोक करके पढ़ लीजिएगा और अच्छे तरीके से आपको जानकारी मिल जाएगी, तो ध्यान रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि बाबरनामा का चगताई से फारसी में अनुवाद किसने किया था? बाबरनामा का चगताई से फारसी में अनुवाद किसने किया था?
तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि अब्दुल रहीम खाने खाना जो थे इन्होंने। और बाबरनामा आपको पता होगा, बाबर की आत्मकथा थी, बाबर ने खुद इसको लिखा था। किस भाषा में? तो तुर्की भाषा में लिखा था, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना। अब्दुल रहीम खाने खाना और अक, जो अकबर थे इनके नवरत्नों में से ये एक थे, ये भी याद रखिएगा आप लोग। ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्न में से कौन सा एक जीवाणु जनित रोग नहीं है, यानी कि जीवाणु से होने वाला रोग नहीं है। गेस करिए। ध्यान रखिएगा न्यूमोनिया, टाइफॉइड, डिप्थीरिया ये सभी के सभी जो होते हैं वो जीवाणु से होता है, लेकिन इन्फ्लुएंजा यहाँ पे वायरस से होने वाला रोग है। तो सी को टिक करेंगे, वायरस से होने वाला रोग है, option C. Question number six क्या कह रहा है कि करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? हिंट के लिए मैं आपको बता दूं कि कुन्नो पालपुर आप जानते हैं, कुन्नो पालपुर कहाँ पर पड़ता है? मध्य प्रदेश के अंतर्गत। तो यहाँ पर ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, मध्य प्रदेश करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। मध्य प्रदेश के अंतर्गत और भी जो महत्वपूर्ण है उनके नाम याद रख सकते हैं, जैसे सबसे पहला और महत्वपूर्ण है बांधवगढ़, हमेशा पेपर में रिपीट होता रहता है बांधवगढ़। साथ ही साथ आप याद रखिए कान्हा, उसके बाद पेंच याद रख सकते हैं, सतपुड़ा और पन्ना हो गया, संजय हो गया, ये सभी के सभी आपके मध्य प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। इसी के साथ एक और महत्वपूर्ण याद रखना है आपको कि अगर पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जो अभ्यारण्य है वो कौन सा है, तो नौरादेही, ठीक है, नौरादेही जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन गेस करिए, निम्नलिखित कविताएं किनके द्वारा रचित हैं? निम्नलिखित कविताएं जो है किनके द्वारा रचित है, यानी कि the royal tomb of Golconda, the stork charmer और साथ ही साथ the queen's arrival, ये तीनों के तीनों जो रचनाएं हैं, कविताएं हैं, वो किसके द्वारा रचित हैं? हिंट के लिए अगर मैं आपको बता दूं तो the golden threshold आपने सुना होगा, इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया भी हुआ है। The golden threshold किसका था? सरोजनी नायडू का। तो सरोजनी नायडू जी की ये जो कि तीनों रचनाएं हैं, तो यहाँ पे हम ऑप्शन डी को टिक करके आगे बढ़ेंगे, अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट है कि निम्नलिखित मिलान में कौन सा मिलान सही नहीं है। ध्यान दीजिएगा, सही नहीं है। तो चारों अनुच्छेद को अच्छे से देखिए और गेस करिए क्या होना चाहिए सही आंसर। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक करिए। और आज मैं आप लोगों से लाइक्स का टारगेट रखता हूँ। आज इस वीडियो का लाइक्स का टारगेट हम दो सौ इक्यावन लाइक्स का रखते हैं। दो सौ इक्यावन लाइक्स आपको करना है, ठीक है। तब मुझे पता चलेगा कि हाँ आप लोग वर्दी के लिए एकदम जुनून के साथ वीडियो देखते हैं, पढ़ते हैं, मुझे यकीन होगा। दो सौ इक्यावन लाइक आपको करना है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, अगर हम गलत की बात करें तो ऑप्शन डी पे जा सकते हैं, क्योंकि अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस जो यहाँ पे दिया गया राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, यानी यहाँ पे जो एस टी की बात की जा रही है, अनुसूचित जनजाति एस टी, ये गलत है, क्योंकि यहाँ पे अड़तीस जो होता है वो एस सी के लिए हम कह सकते हैं। एस सी के लिए तीन सौ अड़तीस और तीन सौ अड़तीस का जो ए होता है, तीन सौ अड़तीस का ए ये होता है एस टी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो गलत है वो ऑप्शन डी ही गलत है। बाकी तीनों ऑप्शंस में कोई दिक्कत नहीं। एक सौ उनतीस सर्वोच्च न्यायालय के अभिलेख न्यायालय कहा जाता है, अंतर्राजकीय परिषद की जो स्थापना दो सौ तिरसठ के अंतर्गत। संयुक्त अधिवेशन का जो प्रावधान है वो एक सौ आठ के अंतर्गत है। संयुक्त अधिवेशन को बुलाता कौन है? दोनों सदनों की जो संयुक्त अधिवेशन की जाती है बुलाता राष्ट्रपति है, लेकिन संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष करता है। ये क्वेश्चंस दोनों पूछे जाते हैं, दोनों को याद रखना है, राइट। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, एलोपेरिल के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? एलोपेरिल के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? एलोपेरिल के नाम से चाइना को जानते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा चाइना। क्वेश्चन नंबर टेन, एक सौ जो चारवां संशोधन अधिनियम है दो हज़ार बीस क्या कहता है? एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम के संदर्भ में यहाँ पे देखना है क्या सही होगा। तो देखिए यहाँ पे अगर हम देखें ऑप्शंस पे, तो अगर आपने ऑप्शन डी को टिक किया है तो बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन डी। क्या है हम इसके एक बार देख लेते हैं। इसके अंतर्गत कहा जाता है कि लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं में एस टी और एस सी यानी एस सी और एस टी के लिए सीटों की समाप्ति के समय सीमा जो कि सत्तर साल से बढ़ाकर के अस्सी कर दी गई है। तो ये भी बिल्कुल सही है, इसके अंतर्गत कहा गया। और साथ ही साथ लोकसभा और राज्यसभा राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन जो समुदाय के लिए आरक्षित सीटें दी गई थी उसको हटा दिया गया। तो यहाँ पे अब बिल्कुल सही है कि ए और बी दोनों के दोनों कथन बिल्कुल सही हो रहे हैं, इस वजह से हम डी को टिक करेंगे, राइट। चलिए आपको पता है ना कि राष्ट्रपति जो लोकसभा में दो सदस्यों को मनोनीत करते थे तो वो अब वो हटा दिया गया। अगला है कि संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो यहाँ पे होगा आपका छः वर्ष, ऑप्शन डी हो जाएगा छः वर्ष। चलिए इसके बारे में अच्छे तरीके से हम लोग पढ़ते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह से तीन सौ तेईस के अंतर्गत लोक सेवा आयोग से संबंधित है। आयोग में अध्यक्ष सहित नौ से ग्यारह सदस्य पैनल होते हैं। यू पी एस सी के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। यानी जो यू पी एस सी यानी संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं और साथ ही साथ अन्य सदस्य हैं, उनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। यू पी एस सी के अध्यक्ष और सदस्य छः वर्षों की अवधि के लिए या फिर पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक जो भी पहले हो कार्यकाल को धारण करते हैं, यानी दो जो भी पहले हो छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु तब तक उनका कार्यकाल रहता है। और दो पॉइंट्स इसमें और इम्पॉर्टेंट हैं जो कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि sir Ross Barker sir Ross Barker जो थे वो यू पी एस सी यू पी एस सी के पहले अध्यक्ष थे। साथ ही साथ अभी वर्तमान की बात करें तो मनोज सोनी जो है वो यू पी एस सी के अध्यक्ष हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है, दोनों इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है। मैंने एक अलग वीडियो बनाया हुआ था अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष कर पर, जिसमें आपको एक छोटे से ट्रिक के माध्यम से बहुत ही बारीकी से याद कराया। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार सर्च कर लीजिएगा हमारे चैनल पे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर की ट्रिक online study zone, वो आपको वीडियो मिल जाएगी। चार मिनट के चार से पाँच मिनट की वीडियो है, लेकिन वो आपके लिए हमेशा हेल्पफुल रहेगा, ज़रूर देखिएगा। तो प्रत्यक्ष कर के अगर हम यहाँ पे देखें तो संपत्ति कर किसके अंतर्गत आएगा? प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत। लेकिन बिक्री, व्यापार और सीमा ये सभी अप्रत्यक्ष के अंतर्गत आते हैं। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट वन है कि भारत के सकल घरेलू उत्पाद जी डी पी में नीचे दिए गए भिन्न क्षेत्रों के योगदान का कौन सा सही ह्रासवान क्रम है। ह्रासवान क्रम का मतलब कि बढ़ते से घटते क्रम की ओर। तो सबसे ज़्यादा जो जी डी पी देता है देश के लिए, जी डी पी जो आ, लाता है वो तृतीयक क्षेत्र है। तो तृतीयक क्षेत्र, उसके बाद हम देखते हैं कि द्वितीयक और प्राथमिक, इस तरह से हुआ, तृतीयक, द्वितीयक और प्राथमिक क्षेत्र। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। देखिए तृतीयक, प्राथमिक और जो द्वितीयक क्षेत्र है इसके अंतर्गत जो चीज़ें आती हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्राथमिक क्षेत्र जैसे कृषि, वानिकी, मछली पकड़ने और खनन एवं उत्खनन सहित प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, जिसका योगदान करीब इतना परसेंट होता है। द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत विनिर्माण, बिजली, गैस, पानी की आपूर्ति आदि ये सब आता है और इसके अंतर्गत जो जी डी पी होता है वो परसेंट यहाँ पे दिखाया गया चौबीस दशमलव दो नौ प्रतिशत। जबकि तृतीयक क्षेत्र, जिसको सेवा क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं, सबसे ज़्यादा जो जी डी पी हमें देता है वो यही क्षेत्र है, तृतीयक क्षेत्र। इसका योगदान लगभग तिरपन दशमलव आठ नौ प्रतिशत देखने को मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको पता चल गया कि सबसे ज़्यादा जो जी डी पी आता है वो कहाँ से आता है, तृतीयक क्षेत्र, सेवा क्षेत्र से आता है। सबसे कम प्राथमिक क्षेत्र से, जबकि सबसे ज़्यादा जो कार्यरत लोग हैं वो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत ही हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि विश्व का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग कौन सा है? विश्व का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग, उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? ध्यान रहेगा शहरी की जनसंख्या के प्रतिशत बात करें तो इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से याद रखिएगा, हमेशा रिपीट होते रहता है। किस क्षेत्र को विश्व का बाग कहा जाता है? किस क्षेत्र को विश्व का बाग कहा जाता है? देखिए अभी मैंने हाल ही में भी देखा कि इस वीडियो को शूट करने से पहले मैंने कमेंट्स देख रहा था, तो कल की वीडियो पे कमेंट आया हुआ था, नाम तो नहीं याद है लेकिन कमेंट तो मुझे थोड़ा सा याद है। उसमें था कि जो रुक्मणी पब्लिकेशन है उसमें क्वेश्चंस लगा करके दिमाग हिल जा रहा है। देखिए मैं आपको बता दूं कि रुक्मणी जो पब्लिकेशन है वो अपने से हमेशा सिलेबस से हट करके थोड़ा सा सेट बनाता है, तो आप लोग बिल्कुल भी ऐसा मत सोचो कि हमें जो सेट लगा रहे हैं वो थोड़ा सा टफ है, एग्जाम्स के पैटर्न से बाहर है, ऐसा बिल्कुल आप सोचो ही मत। आप मैंने आपको बताया कि हंड्रेड क्वेश्चंस का आपको सिर्फ सेट लगाना है, तो आप ये सब मत सोचो कि यार मेरा स्कोर क्या जा रहा है। वो मायने कब रखता है, जब एग्जाम्स के कुछ समय पहले अब आप सेट लगा रहे हो, तब वहाँ पे आपको देखना होता है कि यार अभी तक मेरा स्कोर बूस्ट नहीं हुआ। लेकिन अभी जब आप लगा रहे हो तो बस आप क्वेश्चंस कोशिश ये करो कि ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रैक्टिस सेट लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अपने साथ हम गुजारें, क्योंकि जितने ज़्यादा आप क्वेश्चंस को अपने से अच्छे से पढ़ोगे, ध्यान रखोगे, तो वो आपके लिए फ़ायदा है। लेकिन अब ये मत आप प्रेशर डालो कि यार सेट अच्छा नहीं है, मार्क्स मेरा कम आ रहा है, अभी बिल्कुल सोचो ही मत, तो बस आप प्रैक्टिस करते रहिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए विश्व का बाग कहा जाता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा भूमध्य सागरीय क्षेत्र, ऑप्शन सी होगा भूमध्य सागरीय क्षेत्र। किस नेता ने किस नेता ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग भारत का प्रतिनिधित्व किया था? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में हम जानते हैं कि कांग्रेस की तरफ से तो महात्मा गांधी थे, लेकिन यहाँ पे तो महात्मा गांधी नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे एक्चुअली महिला नेता पूछा रहा है, सॉरी। तो महिला नेता के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ऑप्शन ए हो जाएगा, सरोजिनी नायडू ने यहाँ पे महिला नेता की तरफ से भाग लिया था। अब आपको पता है कि जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन था वो उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, क्योंकि तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, पहला, दूसरा, तीसरा, पहला तीस, दूसरा इकतीस, तीसरा बत्तीस में। तो नवंबर उन्नीस सौ इकतीस में दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था। गांधी जी के अलावा जैसा कि जानते हैं कि कांग्रेस में जो कांग्रेस की तरफ से गांधी जी ने इसमें भाग लिया था और एकमात्र गांधी मतलब गांधी जी ने सिर्फ और सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में ही भाग लिया था, कांग्रेस ने सिर्फ और सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, पहला और तीसरा में भाग नहीं लिया था। तो गांधी जी के अलावा प्यारेलाल नायर, मोहम्मद इकबाल जो कि एक महान कवि थे, मदन मोहन मालवीय जी भी इसमें शामिल थे, अली इमाम थे, जी डी बिरला और महादेव देसाई भी थे, we are Ambedkar तो हम जानते ही हैं, ये तीनों सम्मेलन में भाग थे लिए थे, we are Ambedkar हो गए और एस के दत्ता, ये सभी के सभी इनके अंतर्गत शामिल थे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। इस सम्मेलन में सरोजनी नायडू और एनी बेसेंट ने भी भाग लिया हुआ था, जिसमें महिलाओं का नेतृत्व एनी बेसेंट ने किया हुआ था। ठीक है, इसके बाद इसमें दो तीन पॉइंट्स और है। यहाँ पे देखिए कि यह सम्मेलन सांप्रदायिकता के कारण ऐस जो कि ऐसा सफल रहा था जिसने गांधी जी ने वापस भारत आकर के उन्नीस सौ बत्तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन को फिर से स्टार्ट किया था। और आप जानते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन पूरी तरह से समाप्त हुआ था उन्नीस सौ चौंतीस में। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि चक्रवातों के बारे में सही तथ्यों की पहचान करें। तो चक्रवात के बारे में मैंने आपको बताया था, एक वीडियो बताया था जिसमें अच्छे तरीके से बताया भी था चक्रवात के बारे में कि जो हवाएं की दिशा है वो किस तरह से बहता है। तो बस सिंपल सी बात, इसमें जब भी चक्रवात की बात आती है तो सबसे पहला आप ऑप्शंस इसमें ये वाला ढूंढिए कि इसमें पवन किस तरह से बह रहा है। वो देखिए कि दक्षिणी गोलार्ध में पवन की जो दिशा होती है दक्षिणावर्त और उत्तरी गोलार्ध में वामावर्त होता है। यानी इस तरह से देखिए, आप मैंने बताया था कि आप डी बना लो और इसको बीच में इस तरह से काट लो और ऊपर क्या हो गया आपका नॉर्थ, नीचे साउथ हो गया। यानी उत्तरी गोलार्ध में वामावर्त, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में वामावर्त और दक्षिणी गोलार्ध में आप देखते हैं कि ये आपका दक्षिणावर्त इस तरह से, ठीक है, हवाओं की दिशा इस तरह से, ये बिल्कुल सही हो रहा है, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है कि जब्ती या दहसाला प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? जब्ती या फिर दहसाला प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो ये राजा टोडरमल थे, ऑप्शन सी हो जाएगा राजा टोडरमल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि खाली स्थान सरकार के कराधान और व्यय निर्णयों से संबंधित है। सरकार के कराधान और व्यय निर्णयों से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राजकोषीय नीति। ठीक है, राजकोषीय नीति यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि एस अगेंस्ट ऑड्स किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? एस अगेंस्ट ऑड्स जो है वो किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो टेनिस प्लेयर सानिया मिर्जा की, टेनिस प्लेयर सानिया मिर्जा की आत्मकथा, ऑप्शन बी होगा। भारतीय साम्यवाद का जनक किसे माना जाता है? भारतीय साम्यवाद का जनक किसे माना जाता है?
तो अगर आपने सी टिक किया तो बिल्कुल सही आंसर है, एम एन रॉय यहाँ पे करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या दिया गया, निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची का हिस्सा नहीं है? तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे राज्य सूची का विषय नहीं है, हिस्सा नहीं है। तो राज्य सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची पर भी मैंने एक अलग वीडियो बनाया, ट्रिक के माध्यम से आपको बहुत बारीकी से याद कराया, नहीं देखें तो ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पे देखिए अगर सही आंसर बात करें राज्य सूची का विषय नहीं है तो ऑप्शन हम डी पे जा सकते हैं, वन इसके अंतर्गत नहीं आता है, वन जो होता है वो समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, ऑप्शन डी। साथ साथ मैंने इसके बारे में अच्छे तरीके से यहाँ पे लिख रखा है। भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची जो कि अनुच्छेद दो सौ छियालीस के तहत संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का वर्णन करता है। और समवर्ती सूची जो लिया गया वो कहाँ से लिया गया, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ग्रहण किया गया था। ठीक है, भारत के संविधान की अनुसूची सात में इकसठ विषय, एक सौ इक्कीस संविधान संशोधन के बाद विषयों की सूची है। पह, पहले इसमें छाछठ हुआ करता था लेकिन अब इसमें इकसठ विषय है, जिसके अंतर्गत क्या क्या आता है, पुलिस, लोक स्वास्थ्य, लोक स्वास्थ्य यहाँ पे दो बार हो गया, सॉरी लोक व्यवस्था, लोक स्वास्थ्य, ठीक है, स्वच्छता हो गया, भूमि सुधार, प्रति व्यक्ति कर, कृषि, गैस और रेलवे पुलिस, पंचायती राज, कारागार, ये सभी के सभी राज्य सूची के विषय के अंतर्गत आते हैं, राइट। और इसमें एक और चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत पांच विषयों को रा, राज्य सूची से समवर्ती सूची में शामिल किया गया था। और वो कौन कौन है, तो शिक्षा, वन, नापतौल, वन्य जीवों और पक्षियों का संरक्षण, न्याय का प्रशासन, ये सभी के सभी राज्य सूची से हटा करके समवर्ती सूची में डाले गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन। इसमें दो चीज़ याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है शिक्षा और वन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन है, सॉरी ट्वेंटी फोर है, ये देखिए कि खदानों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। खदानों की जो कृषि है वो सर्वप्रथम स्टार्ट हुई थी किस काल में, तो नौ पाषाण काल में स्टार्ट हुआ था। ऑप्शन ए हो जाएगा नौ पाषाण काल में। नौ पाषाण काल के संबंध में दो तीन क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। जैसे देखिए नौ पाषाण काल में विश्व स्तर पर नियमित खेती की शुरुआत हुई थी, यानी खेती की जो स्टार्टिंग हुई वो नौ पाषाण काल को ही माना जाता है। साथ ही साथ ओखली, मूसल और सिलवटे का प्रयोग इसमें होता था। इस काल में पहिए का आविष्कार हुआ था। मैंने आपको कई बार बताया कि आप याद रखिए, पूरे आग में नौ कप, याद कराया था मैंने, पूरे आग में नौ कप, ठीक है, नौ कप। अब इस कप का मतलब क्या हुआ, देखिए पूरा पाषाण काल में आग का आविष्कार हुआ था और नौ पाषाण काल में कृषि और पहिए का आविष्कार हुआ था, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखोगे तो गलती नहीं होगा, पूरे आग में नौ कप। क्वेश्चन नंबर पच्चीस ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस विजयनगर यात्री ने मध्यकालीन विजयनगर की तुलना रोम से की थी।
किस विजयनगर यात्री ने मध्यकालीन विजयनगर की तुलना रोम से की थी? तो ऑप्शन सी हो जाएगा डोमिंगो पायस। और डोमिंगो पायस किसके समय में आया हुआ था? तो कृष्ण देवराय के समय में आया हुआ था। और आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए कि कृष्ण देवराय जो हैं वो किस वंश के शासक थे और किस मुगल बादशाह के समकालीन थे, आप लोग कमेंट करके बताना। अगला है कि कृष्णा नदी पर अलमाटी बांध जो बना हुआ है ये किन राज्यों में के बीच विवादित मुद्दा है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के साथ साथ महाराष्ट्र में ये विवादित मुद्दा है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं इसके बारे में। नेक्स्ट है कि दसवीं पंचवर्षीय योजना, सॉरी पंचवर्षीय योजना नहीं है, माफ़ी चाहूँगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के सदस्य की अयोग्यता से संबंधित मुद्दे पर निर्णय कौन करता है। यहाँ पे देखिए लोकसभा की बात की जा रही है तो लोकसभा के सदस्य की अयोग्यता के संदर्भ में अध्यक्ष ही करेगा, लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन डी। दसवीं अनुसूची का संबंध दल बदल विरोध कानून से है जो कि बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के तहत जोड़ा गया था। लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है? लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है? तो ये आय वितरण को दर्शाता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा रिपीट होता रहता है, इसको याद रखिएगा। जूलॉजी खाली स्थान के अध्ययन से संबंधित है। जूलॉजी जो है वो किसके अध्ययन से संबंधित है? ऑप्शन सी हो जाएगा सजीव और निर्जीव प्रणाली प्राणी दोनों के अध्ययन से संबंधित है, ऑप्शन सी। गुरु अर्जुन देव के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? गुरु अर्जुन देव के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ये सिखों के चौथे गुरु थे, गलत है, क्योंकि अर्जुन, मैंने याद कैसे कराया आपको, अर्जुन यानी कि पांच पांडवों में से एक थे ना अर्जुन, तो पांच, तो पांचवें गुरु थे, ये गलत हो गया। चौथे गुरु रामदास थे, क्योंकि राम चार भाइयों में से एक थे। गुरु ग्रंथ साहब आज जिस रूप में उपलब्ध है उसका संपादन इन्होंने ही किया था, ये बिल्कुल सही है। और अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के रूप में प्रसिद्ध विश्व प्रसिद्ध हरमंदर साहब का निर्माण भी इन्होंने ही कराया था। तो दो और तीन यहाँ पे करेक्ट होगा, इसलिए ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न देखिए कि बास्तिल के दुर्ग का पतन का संबंध किससे है? बास्तिल का जो किला है आपको पता होगा, बास्तिल के दुर्ग का पतन का संबंध जो है वो किससे संबंधित है? फ्रांसीसी क्रांति से, सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति से ये संबंधित है, तो ऑप्शन बी होगा। चौदह जुलाई को फ्रांसीसी क्रांति दिवस के रूप में भी लोग मनाते हैं। भारत में सांप्रदायिक मतदाताओं की प्रणाली सबसे पहले पेश की गई थी। भारत में सांप्रदायिक मतदाताओं की प्रणाली सबसे पहले पेश किसके द्वारा की गई थी? और वो अधिनियम था मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ। मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ। वर्ष उन्नीस सौ नौ में मैडम भिकाजी रुस्तम कामा पेरिस में निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र का प्रकाशन करते थे?
तो इनका संबंध क्या हो जाएगा? पेट्रियाट। ठीक है, पेट्रियाट यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा, पेट्रियाट, याद रखना। चलिए अगला प्रश्न है कि विजयनगर साम्राज्य के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है? समेकित यहाँ पे लिखा गया, एक्चुअली सुमेलित होना चाहिए, सुमेलित नहीं है। देखिए कदाचार जो होता था वो सैनिक विभाग को कहते थे, सही है। मनुष्यों के क्रय विक्रय को वेशबग कहा जाता था, ये भी सही है। टकसाल विभाग जो होता था उसको जोरीखाना कहते थे, ये भी सही है। विजयनगर साम्राज्य पर मैंने एक अलग वीडियो बनाया है, आपने उसको नहीं देखा तो जरूर देख लीजिएगा। तो गलत यहाँ पे हो गया ऑप्शन डी, विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा हुड़, जो कि ये गलत है। क्यों? क्योंकि मैं आपको बता दूं कि विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा पैगोड़ा हुआ करता था। ठीक है, पैगोड़ा हुआ करता था, ये चीज़ आपको याद रखना। बहमनी साम्राज्य की मुद्रा पड़ होता था। चलिए अगला है कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त अपना पद धारण करता है कितने वर्ष के लिए? भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त अपना पद धारण करता है कितने वर्ष के लिए? तो ऑप्शन डी पे जाएंगे, छः वर्ष के लिए या फिर पैंसठ वर्ष की आयु, इनमें जो भी पहले हो ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन यह कहता है कि ग्राम पंचायत में एक बटा तीन सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होगी या फिर तैंतीस प्रतिशत जो सीटें होंगी वो महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो कि पंचायती राज से संबंधित हो जाता है, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है कि राजकोष अगला प्रश्न है कि राजकोषीय नीति संबंध है, किससे संबंधित है राजकोषीय नीति? ऑप्शन बी होगा, लोक राजस्व और व्यय से, ऑप्शन बी। इसके बाद देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि वैखो उत्सव किस राज्य में मनाया गया? वैखो उत्सव जो मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, ये असम के अंतर्गत, तो ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की सभी मूल्य वर्ग के भौतिक स्टाम्प पेपरों को समाप्त करने के बाद किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने ई स्टाम्पिंग सुविधा की शुरुआत की है? ई स्टाम्पिंग सुविधा की स्टार्टिंग किसने की है? तो आपको बताया गया था पंजाब की सरकार ने ऐसा करने की बात कही थी। ठीक है, पंजाब। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने भ्रष्टाचार के खिलाफ शिकायत दर्ज करने के लिए A C B one four four zero zero नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन विकसित किया? A C B one four four zero zero नामक मोबाइल एप्लीकेशंस को विकसित किया तो आंध्र प्रदेश की सरकार ने। ठीक है, आंध्र प्रदेश ऑप्शन ए हुआ। हाल ही में किस राज्य में पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया? भारत का पहला जो कि लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया उत्तराखंड के अंतर्गत, एक को टिक करेंगे उत्तराखंड। हाल ही में चर्चा में रहा स्क्वाइन स्विच कुबेर क्या है? स्क्वाइन स्विच कुबेर क्या है? हाल ही में चर्चा में था।
जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कर लीजिए, और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं और इस तरह के आप रोजाना वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो हैं और रेगुलर अपडेट होता रहता है, तो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो कॉइन स्विच कुबेर का संबंध होता है भारत का पहला रुपया आधारित क्रिप्टो इंडेक्स है, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। ठीक है, बी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हुआ। हाल ही में किस राज्य में गर्भवती महिलाओं हेतु विशेष स्वास्थ्य देखभाल अभियान आंचल स्टार्ट किया गया, शुरू किया गया? आंचल का संबंध हो जाएगा किसके साथ? तो ये राजस्थान, ठीक है, राजस्थान ऑप्शन ए। निम्नलिखित राज्यों और उनके संबंध में कौन सा मिलान सही है? ध्यान दीजिएगा कौन सा मिलान सही है। ड्रोन नीति ड्रोन नीति मंजूरी देने वाला पहला जो राज्य है वो आपका हिमाचल प्रदेश है, बिल्कुल सही। राजीव गांधी जो ग्रामीण ओलंपिक पुरस्कार प्रदान करने की जो घोषणा की गई वो राजस्थान की सरकार ने किया, ये भी सही। जातीय आधारित जनगणना शुरू करने का निर्णय बिहार ने लिया था, तो यानी तीनों के तीनों सही है, ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑप्शन डी। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि जब एक ठोस पिंड को पानी में डुबोया जाता है तो इसके भार में ह्रास हो जाता है, यह ह्रास कितना होता है? ये ह्रास कितना होता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे, विस्थापित पानी के भार के बराबर, विस्थापित पानी के भार के बराबर। कृष्णदेवराय का उड़ीसा के शासक प्रतापरुद्र गजपति के विरुद्ध अभियान को किस इतिहासकार ने सोलहवीं सदी में भारतीय इतिहास के सबसे शानदार सैनिक घटना कहा था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा बन जाएगा, जो कि ऑप्शन सी को टिक करेंगे, नीलकंठ शास्त्री ने, नीलकंठ शास्त्री ऑप्शन सी। पुहर या फिर कावेरीपट्टनम की स्थापना किसने की थी? एक्चुअली ये एक बंदरगाह था, पुहर या कावेरीपट्टनम बंदरगाह की जो स्थापना है वो चोल शासक करिकाल ने किया था, करिकाल। आप लोगों से एक क्वेश्चन है कि चोल वंश के बारे में जो जानकारी आप जानते हैं, जैसे इसकी स्थापना कब हुई, इसके महानतम शासक कौन था, गंगई कोट चोलपुरम के नाम से किसे जाना जाता था, इन सभी क्वेश्चंस के बारे में जितने भी आप जानकारी रखते हैं आप लोग नीचे कमेंट करके अच्छे से एक्सप्लेन करिएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा है। रासायनिक परिवर्तन में एक बार जो चीज़ें परिवर्तित हो जाती है उसको हम वापस उसके पुराने वाले रूप में नहीं ला सकते। तो इसके अंतर्गत अगर हम देखें तो ऑप्शन सी होगा कि पकाए जाने पर सब्जी का नरम होना, ऑप्शन सी। अगर एक बार हो गया तो फिर उसको वापस बदला नहीं जा सकता, तो ऑप्शन सी हुआ रासायनिक परिवर्तन। लेकिन भौतिक परिवर्तन के अंतर्गत हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल या फिर क्षार का प्राकृतिक रासायनिक संकेतक है?
तो हम यहाँ पे जानते हैं litmus paper, litmus paper option C हो जाएगा, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन क्या कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन भारत के एकमात्र सार्वजनिक रूप से प्रसिद्ध महिला शहनाई वादक है? एकमात्र महिला शहनाई वादक कौन है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा बागेश्वरी कमर। बागेश्वरी कमर शहनाई की पहली और एकमात्र महिला वादक है, इसको याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन सी होगा। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करिए और जो लाइक का टारगेट रखा है उसको ज़रूर पूरा करें। और जो लोग पेड कोर्स में जुड़ना चाहते हैं उनको बता दूं कि एप्लीकेशंस पे हमारा सारा कोर्स उपलब्ध है, तो आप अगर जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एप्लीकेशंस का लिंक दिया गया, तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, लॉगिन कर लीजिए, स्टोर सेक्शन में जाकर के अपने पसंद के कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं जस्ट वन नाइन्टी नाइन के साथ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.